गुड मॉर्निंग टू अल फ्यू स्वागत है आप सभी का हमारे इस ओफिशल यूटूब चैनल में जिसका नाम है S.O.L.Solution और मैं चंदन कुमार आप सभी के लिए एक नई वीडियो लेकर आया हूँ आज की जो वीडियो है ये ऐसे स्टुडेंट्स के लिए है जो यूजी का कोर्स कर रहे है यानि अंदर गेजुएट में है या फिर वो पीजी में है तो आज की हमारी जो यह वीडियो है उन स्टुडेंट्स के लिए बहुत ज़्सादा IMPORTANT रहने वाली है चाहे वो सभी UZ या PG के जो student है वो SOL के हो या फिर IGNU के हो या हो सकते है वो Delhi University के regular college के किसी भी college के हो सकते है या फिर किसी state universities के भी student हो सकते है तो आज की जो वीडियो है आपको इतना लाबानवित होने वाली है क्योंकि हमने कैसा topic चूज किया है जो आपके exam में 100% आते ही आता है लास्ट येर का अगर आप अपना regular का question paper उठा के देखोगे तो उसमें भी आपको ये मिलने वाला है और साथी साथ आप जैसा जानते हो कि CBCS system नया SOL में add हुआ है तो जो ये इस labor सही है उसमें भी है तो इस question की आने की संभावना इस साल भी पूरी पूरी है और इसलिए मैंने आप सभी के लिए ये वीडियो बनाई है बहुत से students मेरे को previous वीडियो में comment कर रहे है और कहा रहे थे कि sir हमें भी notes provide करवा दीजिए हम किस प्रकार से आपके notes collect कर सकते हैं तो मैंने आपको वीडियो के description में एक link दिया है उस link के through आप मेरे को instagram पे follow कर सकते हैं साथ ती साथ actual solution का हमारा facebook page है उसमें आप हमसे जुड़ सकते हैं साथ ती साथ जो notes के लिए especially notes के लिए हमारा telegram का link है अब उस link के through अपने group में add हो सकते हो फर्स्टियर का लगे second year का लगे third year का लगे वैसे तो इस वीडियो में आपका first year के जो students है उनके लिए first year का आपको telegram का link मिलेगा आप उस link के through उसमें जा सकते हैं और सीधा हमारे उस channel को join कर सकते हैं यहां पर मैं आपको समय समय पर प्रतेक वीडियो के आपको notes प्रोवाइड करवाता रहूंगा तो अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई तो पिछली वीडियो की तरह जतना आपने मुझे प्यार दिया आपने like के share करें और comment करके आपने मुझे बताया भी अपका अनुभव के किस प्रकार का अपका अनुभव रहा तो आप मुझे इसी प्रकार से बताते रहेंगे ताकि मैं आपके लिए ऐसे ही नही नही वीडियो लेकर आता रहूं और आपके exam की अच्छे से preparation होती रहे तो शुरू करते हैं दोस्तों जैसा कि मैंने बताया यह question आपके exam में important है और आए गई आएगा यह कहां से पहली बात chapter में कहां से पूछा जाता है तो मैं आपको बतादू कि आपके unit 3 है उसका part 1 है उसका question है और इसका question सिधा simple सा बने का आप देख सकते हो एक पहला आदिकाल है और दूसरा आप देख सकते हो इसके अंदर मद्यकाल है अब इसके बारे में question हैगा और पेपर में जरूर आएगा यह बहुत बड़ी unit है इससे question पका बनेगा 110% बनेगा और आगे के जो questions है आपको वो तभी समझ में आएंगे ज इस तरह के जितने इस से जुड़े सारे सवालों के जवाब आपको लगातार एक के बाद एक वीडियो में मिलती रहेंगे आप इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करने का प्रियास करें दोस्तों ताकि और भी लोग इसका फाइदा उठा सके जैसा कि आप देख सकते है पी स्क्रिन पर की आज हम इसको बदाएंगे कि इस तरह कi से पूरे में विवाजत किया गया है और इसको किस परकार से फार यह दा को बटे बाई-बटे जितने भी मार्व मांक्स का आता है 12 मांक्स का आता है तो आपको 2 आपको पूरे sort मिले 6 मिले ने आपको तो इसके अंदर सबसे पहले आप देख सकते हो इसके अंदर आपको लेकन की प्रिवर्थी किस ही तरीक नकर प्रिविर्ति का मतलब होता एक तरीके सा उनका ढंग, तो ये जितने भी साहित लिखे गए, अपने समय में, ये उसकी परिस्तिती और समय के अनुसार बदलती है, अब देखते हैं, कि यसे आज की परिस्तिती है, तो आज के लेखक, आज की परिस्तिती के अनुसार अपने ल कि साहित्य लेकन की जो प्रिविर्थी है वो हमेशा एक जैसी नहीं रहती वो समय के अनुसार और परिस्थितियों के अनुसार वो बदलती रहती है सबसे पहले बात आपको यह ध्यान रखना है कि साहिते लेकरन की जो प्रिवर्थी है वो परस्तितियों के नुसार और समय के नुसार बदलती रहती है साथी साथ इस तरह हम यह कह सकते हैं कि साहिते समय समय पर अध्यन के अदार पर हमें साहितिक लेकरन होता है मतलब कि समय समय पर जो भी उस समय की मौजूदा इस्तिती होती है उस मौजूदा इस्तिती से ही हम उस समय की प्रिविर्थी का पता लगा सकते हैं कि वो कैसी है या कैसी नहीं है इसी प्रकार से आपके बहुत बड़े विद्वान है जिनका नाम है राम राम चंदर शुकल ज इन्होंने जो हिंदी भाषा है यह हिंदी साहित है उसको क्या किया है उसको विवाजित किया है उन्होंने किस तरीके से विवाजित किया है सबसे पहला आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो कि वीर गाता काल है नमर दो पूर्व मद्या काल है नमर तीन आपने देखा उत्तर परोगे चारों के नाम रखना है याद रखना है वीर गाता काल पूर्व मद्यकाल और फिर उत्रमद्यकाल और अंत में आपका आधुनिक काल इन्होंने इसका विवाजन किस प्रकार से किया है इन सबका में आपको जिक्र करने वाला हूँ आपको बताने वाला हूँ तो सबसे पहले आपको दियान रखना है सबसे पहला काल कौन सा है आपका वीर गाता काल वीर गाता काल इसे किस नाम से जानते हैं भी जैसे हमने उ लिखा वाजा है वीर गाता काल की विशेष्टाओं को बताईए या इसकी प्रिविर्टियों को लिखिए तो आप इसको समझ जाएंगे कि ये किसके बारे में पूछ रहा है ये कोशन आदिकाल के बारे में पूछ रहा है कि आदिकाल और वीर गाता काल दोनों सेम ही है एक सि भी रचनाओं को किस काल के व्यक्त रखा फिख्ट है इसें लिकर यह सकते और इसें वीर गाठकाल कह सकते हैं बढ़ता हम बढ़ता है दोस्तों दूषरा काल कौम आपको बताया पूर्व मद्यकाल पूर्व मद्यकाल इसे भी अगर देखेंगे कि इसको आधिकाल भी इसको भी आधिकाल के अंटरगत रखते हैं और इसका जो time period है इससे just आगे बढ़ता है 1375 से यह शुरू होता है अगर हम देखेंगे पूर्व मद्यकाल और यह जाता कब तक है 1700 इस भी तक जाता है जो कौन सा काल है यह पूर्व मद्यकाल है थड़ पर आएगा आपका उत्तर मद्यकाल उत्तर मद्यकाल इसे कौन सा काल कहते है इसे रितिकाल भी कहते है इसका उध्यक कब हुआ 1700 इसवी से 1900 तक हुआ है और जो last one बच गया है हमारा फोर्थ नमबर आद्वनिक काल देखो दोस्तों मैं आपको चार काल में विवाजित करके बताया है जिस तरीके से राम चंदर शुकल जी ने बताया है पिप्रम कोशन इस तरीके से आएगा कि राम शंद्रसुक्ल जी ने हिंदी साहत है को कितने वर्गों में वाजित कया है तो आपको क्या लिखना है c4 वर्गों में वाजित ऑस अव कभी अब हम कहेंगें यह सन 1900 आपने ही उत्तर मद्यकाल जहां खतम हुआ है उसके बाद से अब तक जचल रहा है इसे क्या कहा जाता है इसे कह जाता है आधुनिक काल जाता है और इसे एक और नाम देतने इसे गध्यकाल भी कहते हैं इसे गध्यकाल इसलिए कहते है क्योंकि इस काल में जितनी भी रचनाई हुई है वो गध्यों के माध्यम से हुई है गध्य यानि एक कहानी टाइप की आपकी कविताओं की तरह नहीं हुआ गहिए इसा इन कालों की विवाजन किस पे हुआ है इनके नामों पर हुआ है और इनकी रचनाओं पर भी हुआ है जितने भी कालों को विवाज़त किया गया है एक तो उस काल में जो रचनाएं हुई जैसी रचनाएं हुई उसके अधार पर किया गया है उसका नामकरन भी इसी प्रकार से किया गया है कि वही वी पूर्व मद्यकाल जिसमें मैंने आपको बता है कि उस उस काल को आधिकाल के अंदर ही रखा जाता है थड़ पर मैंने बता है उत्तरमद्यकाल इसे रितिकाल भी कहते हैं तो उनका नामकरण उन समय की बिसिकली हम क्या देखते हैं रचनाओं के अधार पर हुआ है आगे बढ़ता है नेक्स्ट इनके साहत्यों का नामकरण के लिए बहुत से दृष्टी कोण मुझूद है मतलब हर किसी ने अपना अपना नजरिया देखा है मुझके रूप से देखा जाए तो साहत्यों का नाम करने स्री किसकिस ने किया है रामचंदर शुकली जी अजारी परशाद दिवेदी जी और रामकुमार वर्मा जी इन विद्वानों ने आधिकाल को का एक तरीके से नामकरण किया है और इन्होंने आधिकाल को जैसे एक तरीके से मैंने आपको बताया किसे वीर गाथा काल भ आपको बताए वीर गाता काल को सन 1050 से 1375 के बीच में माना याता है और इस काल के अंदर ही देखोगे इसमें एक हमारे राजा थे दिल्ली के बहुत पृसिद जिनका नाम था पृतिवी राज चोहान उनके बारे में उनके जो लेखक थे उनके जो दरवार में थे उन्होंने एक लेख लिखा था इसका नाम था पृतिवी राज रसो इस पृतिवी राज रसो में ही बताया गया था कि मुहमद गोरी को उन्होंने 15 बार हराया था और 16 बार में उन्होंने खुद पराजे मिली थ जिसके बाद उनकी मिर्त्यू के बार में बताया तो उसमें जो पित्वीरा चोहान जी है उनको बहुत जादा वीर रूप से दिखाए गया है ठीक ऐसे ही खुसरों की पहली है और खुर्मान रासो है विद्यापति की पदावली है यह सब अगर हम देखते हैं कि इसी काल में ह सारा रचनाएं हुई है जो में वीरों के बारे में बताती है इसी लिए रामचंद्र शुक्ल जी हाजारी परसाद दिवेदी जी और डॉक्टर रामकुमार वर्मा जी यह हमें क्या बताते हैं यह कहते हैं कि यह काल कौन सा है वीर गाथा काल है कौन सा काल है वीर गाथा का काल है ओके नेक्स्ट आप इसके अंदर देखोगे कि भई पेपर में एक इंपॉर्टन चीज ये भी आएगी कि आदिकाल की जो लेखन की जो प्रविर्ति क्या थी देखो दोस्तों ये ये पेपर में बहुत ज़्याद क्या है विश्यसता आपको इसको पॉइंट बनाना है और इसको है कि आदिकाल में जितने भी साहिते में उसमें एकतोँ सामन्तों और आश्रे दाताओं का चित्रन किया गया गर्जैंजिता हैं आपको बताओं जिता plant को नृक्त कर देता है तो इन सब की जो बारे में जो वर्णन है इस सब वर्णन भी हमें कहां से मिलता है यह हमें पिर्थवी राज रसो से मिलता है तो इस तरीके से सामंतों के बारे में पता चल रहा है कि एक पिर्थवी राज चोहान को हरा कर मुहम्मद गौरी ने क्या किया इस दिल्ली सल्तनत को दिल्ली को किसी और को किसको दे दिया कुतुब बुधिन एबक्को दे दिया, तो सामंति मूले हमें इसमें पता चल रहा है, साते साथ आश्रे कैसे मिलता था इसके बारे में भी पता चल रहा है साथे साथ मैं आपको बता दूँ इस इसके अंदर क्या है इस आधिकालिन साहितों की प्रविर्ति में वीर रस और सिंगार रस की प्रदानता है किस की प्रदानता है मैं आपको बता है सबसे पहली बात कि इसके अंदर सामंती मूले और आश्रेदाता देखने को मिलते हैं कि यह ने ऐसे वर्डों का चित्रन कया है इसलिए इसके अन्दर सिंगारिश्च की प्रधानता है नम्मर तीन अगर हम इसके अंदर देखें तो इसमें जातर रचना आपर्मानिक और अर्धपर्मानिक यह परमानिक का मतलब है कि बही हो सकता है वो कल्पनाओं में उन्होंने रचनाई की है और जैसे कि हम बता दें आपको कि जो पृतिवीराज चोहान है कहा जाता है कि 15 बार मुहम्मद गौरी को उन्होंने हरा है था लेकिन और जो दूसरे अन्य राइटर हैं वो सिर्फ दो ही यह दुख्य बारे में बताते हैं जिसमें से एक में तो पृतिवीराज चोहान जी जीत गएते हैं और दूसरे में वो हार गयते हैं तो इस तरीके से लेकिन वहां पर जो पृतिवीराज चोहान के जो कभी हैंगे दरवारी कभी वो पृतिवीराज रसों में क्या बताते है पंद्रा बार मुहम्मद गौरी हारा तो एक तरीके से हम देखते हैं कि यह जो उसमें की रचना है वो अर्ध परमानी के यह आपरमानी के उसका मतलब कोई परमानी नहीं है कोई निश्चित निश्चित ही नहीं है इस बारे में कि यह ऐसा सच में रियालिटी में ऐसा हुआ भी था खिर या नहीं वाता सथ ह्याटी साते आप इसके अनर देखोगे कि इस कालं में जितनी मी रचनाएं हुए है इसा भी रचनाओं में युद्ध का सजीव चित्रन है यहां के राजां कार ये रजा को किस प्रकार से हरा देता है आप यह देख सकते हूँ साथ इसके अंदर हम क्या देखते हैं आदिकाल की परविर्तियों में लेकन की अगर हम देखेंगे तो इस में एक तो डिंगल और दूसरा पिंगल बह शाओं को परियुक किया गए को? अब आप को गए यह ढिंगल पिंगल क्या है? जो ढिंगल पिंगल जो भाशा है यह basically कहां की है राज्यस्थान की भासा है तो हम इसके अंदर और भी यह देख सकते हैं और पिंगल उसकी छेतरी किया गया है और साठी साथ इसके अंदर हम देखते हैं इस समय की जितनी भी रचनां है उन सभी रचनाओं में लोक बोली या लोगों की एक तरीके से स्थान ने बोलीयों का भी चितरन किया गया है तो आप इसका भी जरूर दियान रखेंगे इस तरीके से आपका जो यह कोशन है यह कोशन हो जाएगा पूरा आपको दोस्तों करना है इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक करना है अगर आपको पसंद आए और आप इसी तरीकी से वीडियो चाहते हैं क्योंकि मुझे बहुत स्टुडेंट्स के कमेंट आरे सेकेंड यह के और थर्ड यह के भी किसर हमारी वीडियो भी बना दू हम लोगों के लिए भी कुछ नया बता दू किस तरीके से आंसर लिखना है किस तरीके से और बैस्ट करेंगे हमारी हमारे बारे में भी तो मैं उन ल वीडियो की डिस्क्रिप्चिन में आपको EBS का, Political Science का, उसकी वीडियो का भी लिंक मिल जाएगा, आप उसको भी जाकर देखिए, अपने नोट्स बनाएए, एक्जाम की प्रिपरेशन कीजिए, और हमारे SOL solution, हमारे SOL परिवार का सदस्य जल्दी जल्दी बनते जाएए, और अ आपको कहीं क्लासिस या और कुछ तरीकी चीजे लेनी की आवशकता ना पड़े, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत